हेलो स्टूडेंट मैं शाहिन लूथरा आज मैं आपको क्लास 7 की हिंदी मीडियम मैट्स की प्रशनावली 12.3 करवाऊंगे इससे पहले कि अभी तक हमने सभी वीडियो चैनल पर अप्लोड कर दी है आप जाके देख सकते हैं इसका जो इंट्रडक्शन पार्ट अगर आपने वो देखा होगा तो आपको ये प्रशनावली करने बहुत असानी होगी अगर आपने नहीं देखा तो आप जाके चैनल की प्लेइलिस में जाके देख सकते हैं प्रशन एक है यदि M equal है 2 के यहाँ पर M का जो मान है वो हमें 2 रखने है जहाँ जहाँ पर हमें M दे रखा होगा वहाँ पर हम उसको 2 लिखेंगे तो निमलिकित के मान ज्याद कीजिए तो हमें जो है इन सब के मान ज्याद करने कैसे जहाँ जहाँ पर M लिखा हुआ है वहाँ वहाँ पर हम क्या रखेंगे 2 रखेंगे तो इसको start करते हैं तो first दे रखा है M minus 2 अब M minus 2 अब हमें M की जगा पर क्या रखना है यहाँ पर बोला है M जो है वो 2 के बराबर म की जगह पे हम 2 रखेंगे, minus 2, तो क्या हो जगा, 2 मीसे 2 minus करेंगे, क्या आएगा, 0 आएगा, अब हम यहाँ पे 3M minus 5, ठीक है, अब हमें M की जगह पे हम पे क्या रखना है, 2, तो 3, यहाँ पे M की जगह पे क्या आजएगा, 2, यह हमारा bracket में आजएगा, minus 5, अब 3 जो है 2 से क्या हो रहा है, multiply, 3, 2, जा, 6, minus 5, 6 में से 5 minus करेंगे, क्या आएगा, 1, ठीक है, अब 3rd वाला देखते हैं, इसका, 3rd वाले में क्या करना है हमें, 9 minus 5M, 9 की जगह 9 minus 5M की जगह पे क्या आजएगा, bracket में हम 2 रख लेंगे, 9 minus 5 और 2 को multiply कर देंगे, 10, answer क्या आएगा, 9 minus 10 में से minus करेंगे, तो क्या आएगा, minus 1, क्योंकि बड़ी संख्या के साथ minus का sign है, तो इसलिए हमारा उत्तर में भी minus आएगा, इसमें से इसको minus करेंगे, तो 1 आएगा, वो भी minus का, अब जो है, हम next देख लेते हैं, 4th वाला पार्ट इसका, यहाँ पे भी जो हमें M की value क्या रखनी है, 2 रखनी है, 3 M की power 2 minus 2 M minus 7, ध्यान से देखना है इसको, 3 हो गया, अब यहाँ पे M की power 2 है, यहाँ पे ब्रैकिट में तो रखना है, लेकिन उसकी power 2 रखनी है, तो कि यहाँ पे हमें question में दिया है, इसका work 2, minus 2, फिर M की जगा पे क्या आजएगा, 2 और minus 7, अब 3 को 2 से क् करेंगे, नहीं, पहले हम यह जो 2 है, हमारा इसका work 2 है, इसको solve करेंगे, 3 bracket में 2 गुणा 2, क्योंकि इसका work 2 है, इसको 2 बार गुणा करेंगे, minus 2 को 2 से गुणा करेंगे, 2 दुनी 4, minus 7, 3, 2 दुनी 4, 4 को bracket में रखेंगे, minus 4, minus 7, 4 तिये 12, गुणा कर लेंगे, minus 4, minus 7, अब इसको हम solve कर लेते हैं minus 4 और minus 7 minus minus plus हो जाएंगे तो minus 11 आएगा अब इसको हम 12 में से 11 को minus करेंगे तो क्या आएगा 1 आएगा ठीक है आगे देखते हैं अब हमें यहाँ पर दे रखा है 5m बटा में 2 4 ठीक है अब हमें m की जगा पर क्या रखना है 2 ही रखना है तो 5 bracket में 2 और ब 4 4 के साथ अभी हमारा कोई sign हमें यहाँ पर नहीं दिया हुआ यहाँ पर 4 के साथ जो यहाँ पर तो हमें कोई sign नहीं दिया रखा लेगे भी हम देखते हैं इसको solve करके I think यहाँ पर minus का sign होना चाहिए 5 को 2 से multiply करेंगे तो 10 upon में 10 बटा में 2 आगया अब अगर हम इसको cut करत हैं 2 1 कम 2 2 पंजे 10 यानि कि हमारे पास यहाँ पर 5 आ गया अगर हम इसका पीछे उत्तर देखे तो इसका जो answer है वो 1 आ रहा है एक के हिसाब से यहाँ पर जो है एक minus का sign होना चाहिए अगर यहाँ पर minus का sign है तब ही जो यहाँ पर minus का sign लगाएंगे और जब इसको cut करेंग तो 5 में से 4 को minus करेंगे तो एक आएगा देखो अब यहाँ पर जो है वो minus का sign नहीं था अगर मालो मैं यहाँ पर minus का sign लगा देती हूँ पीछे के उत्तर के हिसाब से तो हम इसको फिर कैसे करेंगे फिर हमने इसको ऐसे करेंगे दुबारा मैं आपको दिखा देती हूँ ज बटा में 2 minus 4 2 1 कम 2 2 पंजे 10 अब 5 में से 4 को जो हम क्या करेंगे minus कर दें क्योंकि 5 बचा 4 बचा तो क्या आएगा एक ठीक है यह होगा हमारा प्रेशन एक अब हम देखते हैं प्रेशन 2 में अब हमें पी जहां पर है वहां पर हमें minus 2 लिखना है जहां जहां पर पी है वहां plus 7 तो 4 की जगा पर क्या आजएगा minus 2 plus 7 साइन का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है एक भी साइन की मिस्टेक हो गई आंसर गलत हो जाएगा 4 को 2 से अब हम multiply करेंगे तो क्या आजएगा minus 8 क्यों आएगा क्योंकि जब हम multiply करते हैं दोनों में से एक अभी अगर minus होता है तो हम उसके साथ minus लगाते हैं 4 तू जा 8 हो गया plus 7 अब 1 plus है एक minus तो plus minus अब हमें 8 में से 7 को minus करेंगे तो 1 आएगा साथ में minus का sign आएगा और जब हम plus minus करते हैं तो बड़ी संख्या के साथ जो sign होता है वही हमारा उत्तर में आता है minus 1 आगया ठीक है second वाला देखो minus 3P की power 2 plus 4P plus 7 minus 3 हो गया P की power 2 यानि कि आपे minus 2 जो है उसकी power 2 यानि कि दो बार multiply होगा plus 4P minus का bracket में plus 7 तो minus 3 हो गया यह minus 2 into minus 2 दो बार आएगा क्योंकि इसका work 2 है plus 4 दुनी 8 आप देखो यह positive का है बार और यह अंदर negative है तो क्या आजएगा यह plus minus minus हो जाएगा तो यहाँ पर फोन सा sign आएगा minus का आएगा 4 दुनी 8 plus 7 minus 3 अब यह भी minus का 2 है यह भी minus का 2 है तो minus 2 minus 2 से दोनों minus क्या हो जाएगे कट हो जाएगा फिर आप कह सकते है minus minus plus हो जाएगे multiply होके तो दो दुनी 4 आजएगा minus 8 जमा 8 अब 4 दिये 12 minus का 12 minus 8 जमा 7 ठीक है अब एक minus का है एक plus का है तो minus 12 8 में से 7 को minus किया minus 1 अब minus minus क्या हो जाएगे plus तो minus का 13 क्योंकि दोनों ही minus किया तो उत्तर भी minus में आएगा ठीक है यह हमारे अभी तक 2 पार्ट होगे third part देखते हैं इसका third part में भी हमें करना है minus 2 P की power 3 दे रहे है minus 3 P की power 2 जमा 4 P जमा 7 अब minus 2 P की power 3 दे रहे है यहाँ पे हमें minus 2 लिखना है क्योंकि P की value 2 रख माइनस 2 रखने के लिए बोले गया लेकिन इसके उपर power 3 दे रहे है इसका मतलब सिर्फ तीन बार गुणा करना है, माइनस 3, P की पावर, फिर से 2 दे रखी है, तो माइनस 2 की पावर 2 हो गई, प्लस 4, यहाँ पे माइनस 2 ब्रैकेट में, प्लस 7, अब यहाँ पे देखो, यह माइनस 2 तीन बार दे रखा, तो यह भी हमें 2 बार गुणा करना होगा, अब यहाँ इतना कर लेते हैं, यह वाला कोशन हम बाद में लिख लेंगे, अब आब इसको देखो, यह माइनस 2 दुनी 4, और 4 दुनी 8, तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा, यहाँ पर हम लिख लेते हैं, माइनस 2 और यह 2 दुनी 4, 4 दुनी 8, 8 जो है वो माइनस का आएगा, देखो यह वाला माइनस और यह माइनस, यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगे, या फिर कैसे तो माइनस माइनस दुनों प्लस हो जाएगे, एक माइनस फिर भी बचेगा, तो minus का 8 आएगा यहाँ पे भी जो है यह minus का 2 था ठीक है अब हम इसको minus 3 लिखने आगे minus 2 और minus 2 को multiply करेंगे तो 4 आएगा दो दुनी 4 और दोनो minus minus plus हो जाएगे ठीक है अब हम दोनों को solve कर लेते हैं अभी हमारा ये वाला portion जो है अभी हमने इसको लिखना है आट दुनी 16 लेकिन ये क्या हो जाएगा minus minus plus हो जाएगे तो ये हमारा जो है positive आजएगा चारती है 12 minus का 12 अब plus 4 इन दोनों को भी हम गुणा करेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे लिख लेते हैं एक बार 7 16 minus 12 अब ये 4 दुनी क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा लेकिन minus का plus minus minus 8 हो गया plus 7 हो गया ठीक है अब हम आगे इसको solve कर लेते हैं ये दोनों minus के हैं और ये और ये दोनों plus के हैं तो 16 ये दोनों minus minus plus हो जाएगे minus 20 हो जाएगा plus 7 हो जाएगा ठीक है अब ये हमारा positive है ये भी हमारा positive plus का है तो 16 और 7 और हमारा आजएगा यहाँ पे 20 तो यहाँ पे हम इसको पहले कर लेंगे 23 दोनों को प्लस कर लेंगे 16 और 7 को इसमें से माइनस कर देंगे 20 को उत्तर के आएगा हमारा 23 में से 20 को माइनस करेंगे 3 अब जो हमारी बड़ी संक्या है वो positive है प्लस वाली है तो इसलिए उत्तर भी हमारा positive आएगा ठीक है यह हमारे इसके अंदर यह प्रशन 1 और प्रशन 2 दोनों गए नेक्स्ट वीडियो में हम इसके प्रशन 3-4 करेंगे और आगे की हर वीडियो में हम इसके 2-2 प्रशन डालेंगे अगर वीडियो helpful लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें थैंक यू